आज जो हमारा टॉपिक है जिसके बारे में हम बात करेंगे वो है Communicable Disease. ये Community Health Worker की जो बुक है उसका थर्ड पार्ट का फर्स्ट चैप्टर है। तो आइए हम इसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले तो हम आपको ये बताएंगे कि Communicable Disease होते क्या हैं। जैसे कि आपने कई बार देखा होगा कि किसी स्पेशल वेदर में कभी-कभी या किसी कम्युनिटी में कोई एक डिजीज़ बहुत कॉमन होता है जो एक साथ सबको हो जाता है। जैसे स्पेशली दिल्ली में इस, जब मानसून आता है तो बहुत सारे लोग, आपने पेपर में पढ़ा होगा, डेंगू से सफ़र करते हैं। तो इस तरीके से वो डिजीज़ और वो इन्फेक्शियस डिजीज़ जो कि माइक्रो माइक्रो ऑर्गेनिज्म से होते हैं, जैसे bacteria, virus, parasite and fungi, और वो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली एक पर्सन से दूसरे पर्सन को हो जाते हैं, दे आर Communicable Disease. अब आपके मन में ये क्वेरी है कि ये जो डिजीज़ हैं ये कैसे कम्युनिकेट करते हैं। उसको बताने से पहले मैं ये आपको कुछ पिक्चर्स दिखा रही हूँ कि ये देखिए, ये वायरस है, बैक्टीरिया है, फंगाई है, ये वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है जो Communicable Disease के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं and we can not see them through our naked eyes. अब Communicable Disease का मोड ऑफ ट्रांसमिशन क्या है, हाउ दे कैन हैपन। सबसे पहले है डायरेक्ट। डायरेक्ट मतलब जब हम किसी के डायरेक्ट कांटेक्ट में आते हैं, लाइक स्केबीज डिजीज़ में हम हमेशा पेशेंट को ये बोलते हैं कि आप जो भी अपने कपड़े उतारेंगे इसको उतार के अलग से धोइएगा, इसको बाकी लोगों के कपड़े के साथ मत धोइएगा। Skin disorder usually direct contact से होते हैं। अगर आप किसी से हैंडशेक करते हैं, किसी के कपड़े एक्सचेंज करते हैं, तो वाया डायरेक्ट आपको वो डिजीज़ कम्युनिकेट हो जाता है। सेकेंड हम आते हैं एयरबॉर्न डिजीज़। एयरबॉर्न डिजीज़ में कई बार आपने देखा है कि कोई छींक मारता है तो जब तक आप घर आते हैं आप कहते हैं मुझे भी खांसी जुकाम हो गया। तो जब उसने स्नीजिंग किया तो जो बैक्टीरियाज थे वो एयर में आ गए और जब आपने ब्रीथ किया तो आपने उन्हें इनहेल कर लिया एंड आपने वो Communicable Disease जो है कैरी कर लिया and you become infected with the same disease and you carry the disease through air. Third में हम आते हैं water borne disease. Water borne disease में कभी-कभी आप कुछ कंटेमिनेटेड पानी कहीं का पी लेते हैं और घर आते ही आपको फूड पॉइजनिंग हो जाता है। तो यहाँ पर वाटर जो है is a source of Communicable Disease.
फिर है soil borne disease. Soil borne disease में स्पेशली हुकवॉर्म्स, राउंड वॉर्म्स से रिलेटेड डिजीज़ ही होते हैं कि जो फीकल मैटर होता है, फीकल मैटर में हमारे जो ये जितने भी पैरासाइट्स हैं इनके लार्वाज, एग्स रहते हैं और हम जब कभी भी नंगे पैर चलते हैं या हाथ से मिट्टी से खेलते हैं और हाथ नहीं धोते हैं तो हम ये सारे पैरासाइट्स को बॉडी के अंदर ले जाते हैं और हमको गैस्ट्रोएंट्राइटिस या स्टमक से रिलेटेड एमीबियासिस है, गैस्ट्रोएंट्राइटिस है, ऐसे डिजीज़, डायरिया है, ऐसे डिजीज़ हो जाती हैं। फिर है animal borne disease. Animal borne disease में कई बार आपको कुत्ते के काटने से रेबीज़ हो जाता है, बंदर के काटने से, बिल्ली के काटने से, इन सब एनिमल्स के काटने से भी आपको डिजीज़ हो जाता है। फिर है food borne disease. Food borne disease में भी ये आप स्ट्रीट फूड खाते हैं, आप कैन फूड खाते हैं, आप रात का बचा हुआ खाना खाते हैं, तो उन सब में बैक्टीरिया ग्रो करता है और वो बैक्टीरिया जब आप इस खाने को खाते हैं तो आपकी बॉडी में चला जाता है और आपको आपकी बॉडी डिजीज़ से इन्फेक्टेड हो जाती है। ये देखिए मैंने डायग्राम में भी दिखाया है कि किस तरीके से आ, ये सारे जो हैं इन्फेक्शन आप कैरी करते हैं। डायरेक्ट में देखिए हैंडशेक से आप कर रहे हैं, दो कपड़े पहनने से कर रहे हैं, मैंने वाटर कंटामिनेटेड दिखाया है, उसके अलावा फूड कंटामिनेटेड दिखाया है। तो ये सारे सोर्स मोड ऑफ ट्रांसमिशन है जिनके कारण आपको Communicable Disease होते हैं। अब Communicable Disease के बारे में हम कुछ Communicable Disease के बारे में हम बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं चिकन पॉक्स, जिसको लोग कहते हैं कि जो है सबको लाइफ में एक बार ज़रूर होता है। और स्पेशली आप ये देखिए कि इसके जो विक्टम्स होते हैं वो बच्चे ज़्यादा होते हैं। पाँच से दस साल की उम्र में यूजुअली ये हो जाता है और ये लाइफ में एक ही बार होता है। When you get infected by this disease you get the immunity कि आपको ये इसकी रिकरेंस नहीं होगी। बट ऐसा नहीं है कि पाँच से दस साल में भी होता ही होता है, but five to ten years children are more prone, but ये किसी भी एज में हो सकता है, लाइफ में एक बार होता है। And it is caused by varicella zoster virus. ये वायरल डिजीज़ है, वायरस से होता है। It is a common disease caused by virus और ये यूजुअली अप्रैल टू सितंबर के वेदर में होता है। आप जितने भी Communicable Disease होते हैं वो ह्यूमिडिटी में ज़्यादा हो जाते हैं, तो जब भी अप्रैल टू सितंबर का जो वेदर होता है वो मानसून, समर ऐसा वेदर होता है जिसमें बैक्टीरिया मैक्सिमम ग्रो करते हैं, तो इसीलिए जितने भी इन्फेक्शन होते हैं वो इस वेदर में मैक्सिमम होते हैं।
अब आप कैसे पहचानेंगे कि ये चिकन पॉक्स है? तो उसके कुछ साइन एंड सिम्टम्स हैं जिनको देखकर आप पहचान सकते हैं कि ये चिकन पॉक्स है। मैंने पिछले में भी ये डायग्राम भी नीचे दिखा रखा है कि किस तरीके के ब्लिस्टर्स होते हैं, फेस पे आते हैं, चेस्ट पे आते हैं। सबसे पहले कफ कोल्ड होता है, उसके बाद फीवर होता है, उसके बाद आपको बॉडी में पेन होने लगता है और फीवर के साथ साथ रैशेज़ आने शुरू हो जाते हैं। कई बार हम नहीं समझ पाते हैं कि ये चिकन पॉक्स ही है, बट स्लोली ये रैशेज़ बढ़ने लग जाते हैं और क्लस्टर में नज़र आने लगते हैं। The spots develop in cluster and generally appear on face, limbs, chest and stomach. आप जब बच्चे की शर्ट उठा के देखते हैं तो आप देखते हैं कि उसके स्टमक में भी बहुत सारे ब्लिस्टर्स हो गए हैं। And all spots appear simultaneously, means रात में, दिन में बच्चा सोया है या रात में सोया है और मॉर्निंग में आप उठ के देखते हैं तो उसका फेस, उसकी चेस्ट, उसका स्टमक सब पर ब्लिस्टर्स आ चुके होते हैं, रैशेज आ चुके होते हैं। इसका इंक्यूबेशन पीरियड सात से इक्कीस दिन है, मतलब seven to twenty one days में ये ऑटोमेटिकली ठीक हो जाता है और जो ब्लिस्टर्स होते हैं और जो स्पॉट्स होते हैं वो अपने आप डिसअपियर कर जाते हैं। ये देखिए डायग्राम्स हैं, डायग्राम्स में हमने आपको दिखा रखा है कि ब्लिस्टर किस तरीके के होते हैं, आप कैसे उन्हें पहचान सकते हैं कि ये चिकन पॉक्स के ब्लिस्टर हैं। क्योंकि अभी मैं आपको आगे मीज़ल्स पढ़ाऊँगी तो मीज़ल्स और चिकन पॉक्स में कई बार आप डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाते हैं, बट अगर आप ब्लिस्टर्स को ध्यान से देखेंगे तो आप डिफ्रेंशिएट कर पाएंगे कि ये चिकन पॉक्स है या मीज़ल्स है। अब इसका आप डायग्नोसिस कैसे बनाएंगे कि ये चिकन पॉक्स ही है? तो इसके लिए जो ब्लिस्टर्स होता है, जब मान लीजिए कि वैसे तो ये अपने आप seven to twenty one days में, सेवन डेज़ में ही इवन डिसअपियर हो जाता है और ठीक होने लगता है, बट समटाइम्स ये इतना ज़्यादा हो जाता है कि इससे कॉम्प्लिकेशन हो जाती हैं। तो इन that case आपको ये कंफर्म करना ज़रूरी होता है कि ये जो ब्लिस्टर्स हैं ये चिकन पॉक्स के ही हैं। उसके लिए जो ब्लिस्टर्स में से डिस्चार्ज निकलता है उसका हम माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन कराते हैं फॉर the virus, जो कि वायरस मैंने बताया है इसके चिकन पॉक्स के लिए रिस्पॉन्सिबल है वेरिसेला, उसका हम टेस्ट कराते हैं। अब हम बात करते हैं कॉम्प्लिकेशन की, तो इसकी बहुत सारी कॉम्प्लिकेशन होती हैं। If mother अगर प्रेगनेंसी है और प्रेगनेंसी में आप इन्फेक्टेड हो जाते हैं तो चांसेस होते हैं कि मिसकैरेज हो सकता है और जो आप बेबी डिलीवर्ड कर रहे हैं उसमें एबनॉर्मलिटीज़ हो सकती हैं। तो it's better कि अगर आप प्रेगनेंसी में चिकन पॉक्स से इन्फेक्टेड हो गई हैं तो आप when you get cured तो आप इन अल्ट्रासाउंड कराएं और पूरा से uh, देखें कि जो बेबी है उसमें कोई एबनॉर्मलिटीज़ तो नहीं आई है। अगर कोई एबनॉर्मलिटी डेवलप हो गई है तो आप उसको एबॉर्ट करा दें, उसको कैरी करके ना रखें।
कई बार ये चिकन पॉक्स वैसे तो इट्स नॉट अ फेटल और ये इजीली ठीक हो जाता है, बट समटाइम्स कुछ जिन लोगों की इम्यूनिटी थोड़ी वीक होती है तो उनको सेकेंडरी इन्फेक्शन होने के भी चांसेस हो जाते हैं। एंड सेकेंडरी इन्फेक्शन जो है it leads to pneumonia, encephalitis, ऐसे सारे डिजीज़ में हो सकते हैं। अब अगर हम बात करते हैं ट्रीटमेंट और जो हेल्थ वर्कर्स हैं वो इसमें क्या काम कर सकते हैं, तो सबसे पहले तो ये कि अगर आपको लगता है कि किसी की इम्यूनिटी बहुत वीक है, इम्यूनिटी वीक आप पता कर सकते हैं कि अगर वो बच्चा बार बार बीमार रहता है, हेल्दी नहीं रहता है, उसकी फूडिंग हैबिट्स हेल्दी नहीं है, तो उसकी इम्यूनिटी वीक होगी और जिसकी इम्यूनिटी वीक होती है उसमें सेकेंडरी इन्फेक्शन के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। So to avoid the secondary infection हम उसको प्रोफाइलेक्टिक एंटीबायोटिक्स दे सकते हैं। और उसके अलावा अगर हमें लगता है कि इसकी प्रॉब्लम ज़्यादा है तो हम मेडिकल ऑफिसर को इन्फॉर्म कर सकते हैं और हमको पेशेंट को वॉच करना चाहिए जो इससे सफ़र कर रहा है, जिससे और बच्चे उससे इन्फेक्टेड ना हों। मान लो वो स्कूल जाता है तो उसको ये कहना चाहिए आपको कि आप घर पे रहें, आप स्कूल में ना आएँ, क्योंकि ये बहुत Communicable Disease है, इससे बहुत जल्दी दूसरे बच्चे इन्फेक्टेड हो सकते हैं। And give the proper knowledge about the disease and its immunization. BCG के इम्यूनाइजेशन के बारे में आप उन्हें बता सकते हैं। और स्पेशली जो लोग इसके लिए झाड़ फूक कराते हैं उनको आपको मना करना चाहिए, उन्हें बताना चाहिए कि इसमें झाड़ फूक से आपको कोई रिजल्ट नहीं मिलेगा और you should, what should always avoided कि हमें जो है इन्फेक्टेड पीपल को या इन्फेक्टेड बच्चे को हेल्दी वन से दूर रखना चाहिए, कि मतलब दोनों के दोनों साथ में ना रहें। अब हम बात करते हैं मीज़ल्स की। अभी हमने चिकन पॉक्स की बात करी, अब हम मीज़ल्स की बात करते हैं। चिकन पॉक्स में भी वैक्सीनेशन अवेलेबल है, इवन मीज़ल्स के लिए भी वैक्सीनेशन अवेलेबल है। जो राष्ट्रीय वैक्सीनेशन है, जो हम सब बच्चों को इन, इन, जो वैक्सीनेशन का प्रोग्राम कराते हैं या इम्यूनाइजेशन कराते हैं, उसके अंदर बीसीजी और मीज़ल्स के लिए हमें बच्चों को वैक्सीनेट और इम्यूनाइज कराना चाहिए। अब मीज़ल्स के बारे में बात करें तो measles is a highly infectious disease and its complications are more harmful. कोई भी डिजीज़ जब स्टार्ट होता है, अगर आप उस टाइम उसके लिए प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं लेते हैं या उसको प्रॉपरली ट्रीट नहीं करते हैं तो इट गेट कॉम्प्लिकेटेड और even in some case it get fatal also. और इसमें भी यही है कि if it appears once in a person gains immunity for the rest of the life. जिस तरह से मैंने अभी चिकन पॉक्स में बताया, इसी तरह से मीज़ल में भी कि once you get infected you will have the immunity for this disease. The disease is contagious for 4 days before the rashes appear and it continues to be contagious for almost 4 to 5 days.
यूजुअली जो इलिटरेट लोग होते हैं, पुअर होते हैं, जो थिकली पॉपुलेटेड एरिया में रहते हैं, जिनको बिल्कुल नॉलेज नहीं होती है कि हमको हाइजीन को कैसे मेंटेन रखना है, हमको अपने आप को वैक्सीनेट कराना है, हमने आपको इम्यूनाइज कराना है, वो सारे ज़्यादा प्रोन होते हैं इन सब डिजीज़ के लिए। अब मीज़ल्स के सिम्टम्स, इसमें भी हाई फीवर रहता है with cough cold and eye becomes red. इसमें एक अलग बात जो चीज़ है, the eyes become red, vomiting होती है, डायरिया होता है जो कि चिकन पॉक्स में नहीं था। This is very common disease in children. Measles is caused by infection with the rubella virus. It's also a viral infection like in a chicken pox. The virus lives in the mucus of the nose and throat of an infected child or adult. तो ये भी एक एयरबॉर्न डिजीज़ है क्योंकि म्यूकस में और नोज़ में इसका वायरस रहता है। तो जब आप स्नीज़ करते हैं तो स्नीज़ करने से बाकी लोग भी इससे इन्फेक्टेड हो जाते हैं, जैसा कि डायग्राम में दिखाया है कि एयर में किस तरीके से इसके, इसका वायरस आता है, कैसा इसके जो आपको रैशेज़ हैं या स्पॉट्स हैं वो किस तरीके से आते हैं। पहले फेस पे आते हैं, नेक पे आते हैं और बैक पे आते हैं। इसमें स्टमक में वैसे से निशान नहीं आते हैं जैसे कि आपके चिकन पॉक्स में आते हैं, और इसका इंक्यूबेशन पीरियड भी चिकन पॉक्स से कम है। अब इसमें कॉम्प्लिकेशन क्या आती है? सेम, क्योंकि ये एयरबॉर्न डिजीज़ है तो जब नेज़ल और म्यूकस में इसका बैक्टीरिया रहता है तो it can go to the lung also as a secondary infection. तो pneumonia, malnutrition, diarrhoea, respiratory problem, ये सब एज अ कॉम्प्लिकेशन हो सकती हैं। ट्रीटमेंट में इसका भी there is no specific treatment for measles. To avoid the complication we can give prophylactic broad spectrum antibiotic. अगर फीवर है तो आप पैरामिट, पैरासीटामोल दे सकते हैं। अब सबसे इम्पॉर्टेंट बात आती है प्रिवेंशन की, चाहे वो चिकन पॉक्स की हो चाहे वो मीज़ल्स की हो, प्रिवेंशन सभी में ज़रूरी है। इसमें भी आपको चिकन पॉक्स में भी और मीज़ल्स में भी प्रेग्नेंट वुमेन को आपको गाइड करना चाहिए, नर्सिंग वुमेन को आपको गाइड करना चाहिए कि जो चिल्ड्रन हैं उनको पूरी न्यूट्रिशनल डाइट दी जाए, डाइट दी जाए। स्पेशली नर्सिंग मदर अगर हैं तो वो अगर ब्रेस्ट फीड पे हैं तो बच्चे को ब्रेस्ट फीड पे रखें, कभी भी ब्रेस्ट फीड बंद ना करें। बच्चे को इम्यूनाइज़ कराएं, नाइन मंथ के बेबी को मीज़ल वैक्सीन लगता है, उसको मीज़ल का वैक्सीन ज़रूर कराएं। Treat the patient in isolation, उसको क्योंकि it's a very contagious and communicable disease, तो पेशेंट को हमेशा आइसोलेशन में ट्रीट करें। Give knowledge to the people about this disease, कि सेम मैंने बोला है कि झाड़ फूक से दूर रखें, उनको आपको नॉलेज देनी है कि आपको क्या करना है, ना कि झाड़ फूक करके बच्चे को धुएं से और परेशान करना है। मीज़ल वैक्सीन।
Vaccine is recommended at the age of nine month. During epidemics children should immunize, मतलब वैसे तो नाइन मंथ में होता है, बट अगर आपको लगता है मीजल्स का एपिडेमिक फैल गया है तो आप उसको दोबारा भी इम्यूनाइज करा सकते हैं। कीप द वैक्सीन इस, जो आप वैक्सीन होता है उसको फ्रिज में रखना है। ये, ये हेल्थ वर्कर्स के लिए है कि हमेशा वैक्सीन को फ्रिज के अंदर रखें। Should be immediately as vaccine open, जैसे ही आप वैक्सीन खोलेंगे आप उसको इमीडिएटली यूज़ कर लेंगे। Use the vaccine within the six month of date of manufacturing. Give zero point five M L intramuscular. ये सारी बातें जो मैंने बताई हैं ये हेल्थ वर्कर्स के लिए हैं कि किस तरीके से आपको वैक्सीन को स्टोर रखना है, किस तरीके से वैक्सीन आपको इमीडिएटली यूज़ करना है और कितना यूज़ करना है। तो अभी तक हमने चिकन पॉक्स और मीज़ल के बारे में पढ़ा। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है पोलियो। पोलियो जैसे कि आप सब जानते ही हैं और पोलियो अभियान बहुत तेज़ी से चल रहा है। पल्स पोलियो अभियान सरकार भी उसमें पूरा पार्टिसिपेट कर रही है और हम चाहते हैं कि हर कोई उसमें पार्टिसिपेट करे और पोलियो को पूरी तरह से इरेडिकेट करे। तो polio and infantile paralysis is a viral infection disease cause by the polio virus. तो अभी तक हम वायरल डिजीज़ के बारे में ही बात कर रहे हैं। It is also a viral disease and the virus is polio virus. There is a muscle weakness resulting in inability to move. पहले वीकनेस होती है, उसके बाद चलना मुश्किल हो जाता है। Children younger than five years old are more likely to contact the virus than any other group. छोटे बच्चे इसमें बहुत प्रोन होते हैं। ये देखिए, ये डायग्राम्स हमने दिखाए हैं कि किस तरीके से पहले मस्कुलर वीकनेस होती है और अगर हम उसको प्रॉपरली ट्रीट नहीं करते हैं तो कैसे एबनॉर्मलिटीज़ आ जाती हैं, कैसे इनेबिलिटी टू वॉक हो जाती है। ये डायग्राम आप देख रहे हैं, ये पोलियो के डायग्राम्स हैं। अब हम पोलियो का डायग्नोसिस कैसे कर सकते हैं, तो उसके लिए पहले तो मस्कुलर एट्रोफी आपको लेटेस्ट स्टेज में इनेबिलिटीज़ होती है, बट इनिशियली डायग्नोसिस हमेशा इनिशियली ही किया जाता है जिससे ट्रीटमेंट हम आराम से कर सकें। तो मस्कुलर एट्रोफी होगी, वीकनेस होगी, बहुत ज़्यादा वीकनेस होगी और पेशेंट को पैरालिसिस हो जाएगा। अब आप पैरालिसिस में ये भी हो सकता है कि पैरालिसिस का कोई और कारण हो, ज़रूरी नहीं पोलियो हो। उसको टेस्ट करने के लिए हम सेरिब्रोस्पाइनल फ्लूइड निकालते हैं और उसको टेस्ट करके उसमें प्रोटीन का लेवल जांच करते हैं। Go for culture test for C S F, कि हम जो हमने cerebrospinal fluid, C S F is a cerebrospinal fluid जो हमने निकाला है, इसको हम स्पाइन से निकालते हैं, उसको हम कल्चर करा के उसमें देखते हैं कि रुबे पोलियो वायरस ग्रो तो नहीं कर रहा है या पोलियो वायरस तो नहीं है। If polio virus is present it means the polio is positive.
अब इसमें भी ट्रीटमेंट की बात आ, करते हैं कि admit the affected child in a hospital in an isolated ward, क्योंकि it's also Communicable Disease. Improve the affected part by physiotherapy. मान लीजिए पूरी तरह से एबनॉर्मलिटीज़ नहीं हुई हैं, अभी मस्कुलर वीकनेस है, तो हम फिजियोथेरेपी के द्वारा उसके पार्ट, अफेक्टेड पार्ट को ठीक करने की कोशिश करते हैं। We can go for polio correction surgery to correct the abnormalities. अब प्रिवेंशन, इसमें भी हम प्रिवेंशन की बात करते हैं। Best way to prevent polio is to get the vaccinated. We give 2 drops orally OPV. OPV is a oral polio vaccine, is given by the children of age of 0 to 5 years. इसको हम पल्स पोलियो प्रोग्राम कहते हैं, जिसके अंदर हम घर घर जाके बच्चों को 2 बूंद OPV की देते हैं। एक है cold chain. What is cold chain? Cold chain is a system of storing and transporting the vaccine, कि अगर आपके पास जो वैक्सीन है उसको कैसे स्टोर करना है, कैसे ट्रांसपोर्ट करना है, उसके लिए कोल्ड चेन प्रोसेस होता है। At recommended from the point of manufacturing to the point of use, that is the role of cold chain is to maintain the potency of a vaccine. कि मतलब मान लीजिए मैन्युफैक्चरिंग के बाद उसकी पोटेंसी ख़त्म ना हो जाए, मतलब वो धीरे-धीरे डिके ना होने लगे, उसके लिए हम कैसे उसकी पोटेंसी को मेंटेन रखेंगे, ये उसके लिए ही कोल्ड चेन प्रोसेस होता है। अब हम नेक्स्ट टॉपिक की बात करते हैं, that is diarrhoea. Diarrhoea बहुत कॉमन डिजीज़ है और स्मॉल चिल्ड्रन में बहुत होता है, और अगर इसको हम ट्रीट ना करें तो इट लीड टू डेथ। आपने कई बार सुना होगा कि बच्चा रात भर लूज मोशन वॉमिटिंग करता रहा और सुबह वो जब अगर वो उसको हॉस्पिटल नहीं लेके गए, उन्होंने उसे हॉस्पिटलाइज नहीं कराया, तो उसकी डेथ हो गई। तो specially for a small childrens you should be careful about the diarrhoea. Diarrhoea is when your bowel movements become loose और watery. The definition of diarrhea is passing loose or watery bowel movements, sometimes due to more loose motion, dehydration occur. ऐसे पेट में क्रैम्प्स आते हैं, ये देखिए इसमें इंटेस्टाइन्स किस प्रकार से इन्वॉल्व होती है, ठीक है। Everything you need to know about diarrhoea. आप मतलब बाथरूम में बैठे ही रहते हैं, उठते हैं बैठते हैं, उठते हैं बैठते हैं और यही करते रहते हैं। अब कॉजेस, वायरस, बैक्टीरिया, पैरासाइट्स, इसमें तीनों चीज़ें ही रिस्पॉन्सिबल हैं। Contaminated water, food are responsible for diarrhoea. अब कौन-कौन से बैक्टीरिया हैं which are responsible? Bacteria is Salmonella, Shigella, E coli, Vibrio cholerae, they all are the bacterias which are responsible. Virus में कौन-कौन से हैं? रोटा वायरस, कोना वायरस। पैरासाइट्स में कौन-कौन से हैं? Entamoeba histolytica.
Fleas are the carriers of the disease. तभी हम कहते हैं कि जब भी हम बाहर कहीं खाना खाते हैं, अगर उसके ऊपर मक्खियाँ भिन-भिना रही हैं तो आप कभी भी उस खाने को ना खाएं, because fleas are the carrier of diarrhoea. जब भी आप बाहर से कुछ, कई बार ऐसा होता है कि आप बाहर से कुछ खाकर आते हैं और उसके बाद ही आपको लूज मोशन लग जाते हैं, because you carry the infection from outside और from the contaminated food. Spreading time is summer and monsoon. मैंने अभी पहले बताया कि April to September is a peak time to get infected because the this is the breeding time of bacteria and virus. उनको जैसी ह्यूमिड मिलता है they will grow very fast. अभी डायरिया की बात कर रहे थे तो मैंने बताया कि डिहाइड्रेशन हो जाता है। अगर आपको बहुत ज़्यादा डायरिया हो गया है, क्रॉनिक और severe diarrhoea can lead to rapid dehydration which is the excessive loss of fluids from the body. इसमें क्या होगा, जब आपका एक्सेसिव लॉस होने लगता है तो आपकी हार्ट रेट बढ़ने लगती है, ब्रीदिंग में प्रॉब्लम होने लगती है। Kids have a sunken front tail. अगर किसी भी बच्चे को आप दबा कर देखते हैं हेड को और उसमें स्पॉट आने लगता है तो immediately take the baby to the hospital for IV fluid. अगर वो ओरली कुछ नहीं ले रहा है, it means dehydration बहुत ज़्यादा हो रहा है और आपको वेट नहीं करना है और immediately take the kid to the hospital. Little or no urine pass in the last eight hours. अगर यूरिन बिल्कुल नहीं पास कर रहा है तो भी it's alarming symptom. ये देखिए हमने डायग्राम्स दिखाए हैं कि कैसे वो पर्सन जो है लेटा हुआ है, he is not able to walk, he is not able to talk, क्योंकि उसकी सारी एनर्जी लॉस हो जाती है आपको। और वो पानी भी कई बार ऐसा होता है कि आप ओरली कुछ नहीं ले पाते हैं। जब आप ओरली कुछ नहीं ले जा ले पाते हैं तो इमिडिएटली आपको हॉस्पिटल जाना चाहिए। बट स्टिल हमको कुछ कोशिश करनी चाहिए घर में भी डिहाइड्रेशन को इम्प्रूव करने की, हेल्थ वर्कर्स को कोशिश करनी चाहिए कि वो गाइड करे, उन्हें बताए उन्हें क्या करना है। Fluids can be replaced by simple drinking. More fluids can be given in the form of like coconut water दें। सिर्फ पानी पिलाने से कुछ नहीं होता, क्योंकि जब आप बहुत लूज़ और वाटरी स्टूल करते हैं तो इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस भी हो जाता है। तो इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस को बैलेंस्ड करने के लिए सिर्फ प्लेन वाटर से काम नहीं चलता है। You should give coconut water, shikanji आप उसे दे सकते हैं। अगर इन्फेंट्स है तो उसको ब्रेस्ट फीड पे रखें। सॉल्ट एंड स्वीट वाटर दें। O R S should be given to the patient. In case of severe dehydration, intravenous fluid therapy should be given and intravenous fluid therapy should be given in the hospital. आप कोई भी हेल्थ वर्कर घर में आईवी फ्लूइड लगाने की कोशिश ना करें। अब हम बात करते हैं प्रिवेंशन की। जैसा कि अभी मैं जितनी भी डिजीज़ के बारे में बात कर रही हूँ वो सारे ही डिजीज़ में ये सब contaminated food, contaminated water, air, इन सब के कारण हो रहा है। तो आपको प्रिवेंशन हर किसी में ऑलमोस्ट सेम ही है और हेल्थ वर्कर को स्पेशली इस प्रिवेंशन के लिए लोगों को जागरूक करना चाहिए, एनकरेज करना चाहिए, एजुकेट करना चाहिए कि किस तरीके से आपको गुड हाइजीन प्रैक्टिस रखनी है। Always wash your hands with soap after defecation, before preparing food and even before eating. Sometimes people say कि हमने अभी तो हाथ धोए हैं, जब हम बाहर गए थे तब हमने हाथ धोए हैं, but you just educate them कि should always wash your hands before eating. And even in a kitchen females एक ही बार हाथ धो के सारे काम करती रहती हैं, दे बर्तन मांजे उसी से आटा गूंद लेती हैं। तो you just educate them कि जब आप बर्तन मांज रहे हैं उसके बाद आपको फिर से हाथ धोकर ही अपने खाने को बनाना है। Take chlorinated water and ice. कई बार आप पानी तो क्लोरिनेटेड ले लेते हैं, बट जो बाज़ार से आइस ख़रीदते हैं वो क्लोरिनेटेड नहीं होती, वो कंटेमिनेटेड वाटर की होती है। तो कोशिश करें कि आइस भी क्लोरिनेटेड वाटर की हो। Never eat road side contaminated food. अगर आप कहीं जा भी रहे हैं तो you just check कि जो फूड है वो प्रॉपरली कवर्ड है या नहीं, फ्रेश है या नहीं, कब बना था, ये सारी चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। गुड सैनिटेशन सिस्टम, मतलब वेस्ट वाटर, सीवेज सिस्टम, ये सब होना चाहिए। Educate the people on the spread of infection. अब हम बात करते हैं कॉलरा की। तो कॉलरा is a epidemic. पहले इससे लोगों की बहुत डेथ होती थी, बट ड्यू टू प्रोग्रेस या हम कहें कि एजुकेशन के कारण या सरकार की पॉलिसीज़ के कारण अब कॉलरा से डेथ बहुत कम होती हैं। But it's a very infectious disease caused by the bacterium called Vibrio cholerae. When a person consumes the contaminated food or water, the bacteria release a toxins in the intestine that produce severe diarrhea. It's a, in cholera, the diarrhea is very very severe and sometimes we called rice water stool, कि हम ये कहते हैं कि वो चावल के पानी की तरह जब स्टूल पास करता है तो it means this is cholera. तो by the color of a stool you can differentiate between diarrhea and the cholera. बिल्कुल ऐसा लगता है जैसे आपने चावल धोए हों। ये देखिए विब्रो कॉलरी है, किस तरीके से ये मल्टीप्लाई होता है, किस तरीके से फैलता है, क्या इसकी शेप है, ये सब हमने आपको डायग्राम में दिखाया है। Causes, it's a Vibrio cholerae, the bacterium that causes the cholera is usually found in contaminated food or water. Fleas are the carrier of the disease, so never eat street and open food. This the cause is always common in every communicable disease, so you should take care of All the causes which I am telling you, because जब आप प्रिवेंशन की बात करेंगे तो सभी की प्रिवेंशन एक ही है, तो जो भी लर्नर्स हैं वो सारे कॉजेज़ को एक बार ध्यान से सुन लें और क्या उनको पेशेंट्स को बताना है, क्या उन्हें लोगों को एजुकेट करना है, किस बात के लिए उन्हें एनकरेज करना है, ये सब अपनी एक कॉपी में लिख लें और उसी तरीके से काम करें। Foods and drinks sold by street vendors, हम स्पेशली बोलते हैं कि इस सीज़न में बाहर का ना खाएं। वो हम क्यों कहते हैं, मैं बार बार बता रही हूँ कि इसीलिए कहते हैं कि this is a humid temperature, there is a growth of bacteria बहुत तेज़ी से है इस टाइम, तो स्ट्रीट फूड्स, वेंडर का फूड, can food, ये सब चीज़ें आप अवॉइड कर सकते हैं। अब डायग्नोसिस आप कैसे बनाएंगे, how will you do the differential diagnosis कि this is a cholera और डायरिया। इसमें डायग्नोस में सबसे इम्पॉर्टेंट बात वही है कि राइस वाटर स्टूल होता है और हार्ट रेट बढ़ जाती है, बीपी लो होने लगता है, presence of Vibrio cholerae present in stool. For the treatment, take the patient to the doctor, take care of hygiene, give oral liquid ORS, coconut water, shikanji, rice water, etcetera. यही सब आप इसमें भी देंगे। अब हमने अभी तक जो बात करी थी वो कंटेमिनेटेड फूड्स की, ड्रिंक की, इनकी करी थी। Next topic is pneumonia. Pneumonia is a airborne disease और इसका जो बैक्टीरिया है that is the streptococci pneumonia, pneumoniae. Pneumonia is an infected from infected disease of lungs. Pneumonia uh, causes inflammation in the air sac of the lung, which are called alveoli. The alveoli fill with the fluid, making it difficult to breathe. Nutritional uh, deficient children are more prone to this. इसके symptoms में भी fast breathing होगी, shortness of breath होगा, cough, fever, running nose, low energy and fatigue, difficult in swelling, swallow, वो कुछ खा नहीं पाएगा, डस्की और पर्पलिश स्किन कलर और साइनोसिस। साइनोसिस मतलब आपको उसके हाँ नेल्स नीले नज़र आएंगे और वो नीले इसलिए नज़र आते हैं क्योंकि ऑक्सीजन सप्लाई बहुत कम हो जाती है। देखिए हमने डायग्राम दिखाया है, इस डायग्राम को हमने इसलिए दिखाया कि एक्सरे में आपको ऐसे पैचेस नज़र आएंगे और ये एयरबॉर्न डिजीज़ है, जब कोई खांसता है तो उससे सेकंड पर्सन इन्फेक्टेड हो जाता है। इसके ट्रीटमेंट में we give the broad spectrum antibiotic और एंटीपायरेटिक पैरासीटामोल देते हैं, न्यूट्रिशनल डाइट पे रखते हैं और in case of severity admit the patient to the hospital और एंटीबायोटिक के लिए भी you recommend patient to the doctor. इसके प्रिवेंशन में भी आप मदर uh, को एनकरेज करेंगे ब्रेस्ट फीडिंग के लिए, इम्यूनिटी एनहेंस करने के लिए कहेंगे और पेशेंट को कहेंगे कि जहाँ पर मिस्ट, डस्ट, स्मोक होती है वहाँ जाना आप अवॉइड करें। Take balance diet, cover the child with proper warm clothes in the winter, क्योंकि ये विंटर में ज़्यादा होता है तो बच्चे को कवर करके रखें। Next topic is the tetanus.
टेटनस कहने को कोई बीमारी नहीं है। आपको लगता है कि कई बार आप रोड पे जा रहे होते हैं, गिरते हैं, चोट लगती है तो आपको ऐसा कुछ फील नहीं होता, but tetanus is a very serious disease. इसीलिए हम हमेशा कहते हैं within the twenty four hours immediately take the tetanus injection to develop a immunity against the Clostridium tetani. It's a bacteria. Tetanus can interfere with your ability to breathe and can threaten your life. Tetanus is commonly known as lock jaw. आपका शरीर ही धनुष की तरह होता है। देखिए मैंने दिखाया कि बच्चे को चोट लगी, इन्फेक्शन हुआ और आपने छोड़ दिया तो it lead to be tetanus. So must give the tetanus injection जैसे ही आपको चोट लगती है। एंड uh, इसके बैक्टीरिया जो है वो soil, manure and other environmental agents होते हैं। A person who experience a puncture wound with a contaminated object can develop the infection which can affect the whole body. It can be fatal. ये आपको लगता है ऐसा कि मेरे पैर में ही लगा है, बट it is fatal. इसमें आप सिम्टम्स की जब हम बात करते हैं तो मसल, इसके जो सिम्टम्स हैं, symptom include spasm and stiffness. सबसे पहले इसको मसल में स्टिफनेस आएगी। Stiffness usually start with the chewing muscles. आपके मुंह, आपको मुंह चलाना मुश्किल हो जाएगा, इसलिए हम इसको लॉक जा को बोलते हैं। Muscle spasm then spread the neck, neck आपकी अकड़ जाएगी, थ्रोट, then difficulty विजुअल, मतलब आपको कुछ भी खाने में प्रॉब्लम होगी। Patient often have spasm in their facial muscles, पूरा बॉडी उसकी धनुष की तरह बन जाती है। तो इसके प्रिवेंशन में भी आपको, इसके प्रिवेंशन में सिर्फ टेटनस वैक्सीन ही इसका प्रिवेंशन है। The tetanus vaccine is routinely given to the children. DTP का इंजेक्शन दिया जाता है, उसकी बूस्टर डोज भी दी जाती है, टू मंथ में दिया जाता है, four month, six month, fifteen to eighteen month and four to six years. उसके अलावा कभी भी अगर चोट लगती है तो विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स हमको टेटनस का इंजेक्शन बच्चे को लगा देना चाहिए, क्योंकि टेटनस आपको सोचने में ऐसा ही लग रहा है, but it's a very dangerous disease. Now we come to the rabies. Rabies is a viral disease that causes inflammation of the brain in human and other mammals. तो रेबीज़ में का इफ़ेक्ट सीधा आपके ब्रेन पे जाता है, सेंट्रल नर्वस सिस्टम पे जाता है। और रेबीज़ का इफ़ेक्ट, मान लीजिए आपको कभी कुत्ते ने या किसी एनिमल ने आज काटा है तो उसका इफ़ेक्ट आपको लाइफ टाइम में कभी भी हो सकता है। Early symptoms can include fever and tingling at the site of exposure. Rabies used to be known as hydrophobia. इसको हाइड्रोफोबिया इसलिए कहा जाता है, hydro means water, phobia means डर, कि आपको पानी से डर लगता है। जैसे आप पानी देखते हैं आप डरने लगते हैं, because it appears to cause a fear of water. ये देखिए बिल्ली ने आपके हाथ में काटा, डॉग ने काटा, एनिमल बाइट से ही रेबीज होता है। Rabies spreads through animal bite.
इसके सिम्टम्स में पहले हेडेक होगा, फिर body ache, fever, unable to take any fluid liquid, मतलब उसके गले में इतना दर्द होगा कि वो खाना तो छोड़िए लिक्विड भी नहीं ले पाएगा। चेंज इन वॉइस, धीरे धीरे उसकी वॉइस चेंज होने लग जाएगी, उसको एंग्जाइटी होने लगेगी और वो पानी से डरने लगेगा। प्रिवेंशन, इसके प्रिवेंशन में street dog should be vaccinated. अगर मान लीजिए रोड पे कोई भी डॉग्स हैं तो आप वहाँ की जो नगर निगम है उनको इन्फॉर्म कर सकते हैं कि इनको वैक्सीनेट किया जाए और या इनको पकड़ के प्रॉपर जगह लेके जाया जाए, ये गली में ऐसे ना घूमें। एजुकेशनल इंफॉर्मेशन एंड अवेयरनेस और restriction on the import of animals. मान लीजिए कोई एनिमल कहीं से इंपोर्ट होके आ रहा है तो should be vaccinated, मतलब अगर अदर कंट्रीज से आ रहा है तो वैक्सीनेट होकर आए। Regular anti rabies vaccination for all pets and domestic animals. अगर आपके घर में आपने पेट पाल रखे हैं तो आप उनको रेगुलर वैक्सीनेट करें, जिससे अगर वो किसी को काट भी लें तो उनको रेबिस ना हो। लर्नर्स, हमने आपको Communicable Disease के बारे में बताया, होप आपको सब समझ आ गया होगा। और हेल्थ वर्कर्स को यहाँ बिल्कुल ध्यान रखना है, मैंने पहले बताया, फिर से बताऊंगी कि उनको सारा का सारा Communicable Disease में जो प्रॉब्लम आती है वो पुअर हाइजीन के कारण आती है। तो हमेशा पेशेंट को आपको एजुकेट करना है कि उस, वो हाइजीन मेंटेन रखे। दूसरी बात, आपको पेशेंट को घर पर ट्रीट नहीं करना है, आप जितना फर्स्ट एड दे सकते हैं उतना ही फर्स्ट एड देंगे। जब आपको लगता है कि पेशेंट सीरियस हो रहा है तो उसको हॉस्पिटलाइज करेंगे, डॉक्टर से एडवाइस लेंगे, उसके अलावा उसको आइसोलेट करेंगे और ये ध्यान रखेंगे कि मेरे एरिया में कितने बच्चे जो हैं कम्युनिकेबल या बड़े Communicable Disease से इन्फेक्टेड हो रहे हैं, मुझे उन्हें कैसे दूर रखना है और उसके परिवार को किस तरीके से एजुकेट करना है। धन्यवाद।